Step two, close all the liability accounts. Liabilities, अब लायबिलिटीज हमने देखा है अभी, समझे आज। एक होती है थर्ड पार्टी लायबिलिटी, फिर होता है पार्टनर्स लोन, फिर होते हैं कैपिटल बैलेंसेस, और फिर हो सकते हैं एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स एंड रिजर्व्स। तो लायबिलिटी साइड पे क्या क्या आ सकता है, क्लियर है? जो थर्ड पार्टी लायबिलिटीज हैं वो ट्रांसफर होंगी यहाँ पे। जो थर्ड पार्टी लायबिलिटीज है वो ट्रांसफर होंगी। Third party liabilities like creditors, bills payable, bank loan, outstanding expenses, provident fund, सारी थर्ड लायबिलिटीज ट्रांसफर कर दो, क्लोज कर दो। तो लायबिलिटीज का डेबिट बैलेंस होता है या क्रेडिट बैलेंस? Credit balance. अब लायबिलिटी क्लोज कर रहे हैं तो liability account debited to realisation account, liability account debited to realisation. Close कर दो सारी लायबिलिटी। सारी लायबिलिटीज ट्रांसफर होंगी? No, third party liabilities transfer होंगी। ध्यान देना इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान देना इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कुछ एक्सेप्शंस हैं। पार्टनर्स लोन यहाँ ट्रांसफर नहीं होता। क्यों नहीं होता? सेपरेट अकाउंट बन रहा है सर, उसका ऑर्डर ऑफ रीपेमेंट अलग है, उसका सेपरेट अकाउंट बन रहा है। कैपिटल बैलेंसेस यहाँ ट्रांसफर नहीं होंगे, सेपरेट अकाउंट बन रहा है। करंट अकाउंट बैलेंसेस यहाँ ट्रांसफर नहीं होंगे, सेपरेट अकाउंट बन रहा है। सर क्या ट्रांसफर होगा? बैंक लोन है, पार्टनर की बीवी का लोन है, स्पाउसेस लोन, स्पाउसेस लोन होता है ना, स्पाउस का मतलब ही होता है, जरूर है बीवी हो, क्या पता बीवी पार्टनर है, उसके पति ने लोन दे रखा था, तो spouses loan is a third party liability. Okay, तो वो ट्रांसफर होंगे, creditors, bills payable, provident fund सब ट्रांसफर होगा। Point. Reserves, reserves PNL account credit balance है, ये ट्रांसफर होगा कि नहीं होगा? नहीं होगा। ये प्रॉफिट्स है, पीएनएल अकाउंट क्रेडिट बैलेंस आपके अक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स होते हैं। फ्री रिजर्व्स हैं, ये डायरेक्टली पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएँगे। आगे जाके हम सीखेंगे कि कुछ स्पेसिफिक रिजर्व्स हैं जो ट्रांसफर होंगे, जैसे investment fluctuation reserve, workman compensation reserve के अलग केसेस हैं, प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन ट्रांसफर होगा, provision for doubtful debts is a normal liability, वो यहाँ पे ट्रांसफर होगा। तो ये धीरे धीरे over a period of time हम सीखेंगे। But closure of liabilities, liabilities account debited to realisation. कौन से ट्रांसफर नहीं होने? पार्टनर्स लोन नहीं होना। रिजर्व्स कह रहे इट डिपेंड्स, कुछ रिजर्व्स होंगे कुछ नहीं होंगे। तो पार्टनर्स लोन कभी नहीं होगा, पार्टनर्स कैपिटल बैलेंसेस कभी नहीं होंगे। क्लियर? तो partners loan separate account, partners capital balances separate account. Reserves का मैंने आपको बता दिया कि वो अभी हम केसेस करेंगे कि कौन फ्री रिजर्व्स तो कभी नहीं होंगे, free reserves like general reserve, PNL account, credit balance, वो सब नहीं होंगे, बट आगे जाके हम सीखेंगे वन बाय वन कि इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व का क्या होगा, वर्कमैन कॉम्पेंसेशन रिजर्व का क्या होगा। जनरल रिजर्व जो किसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए नहीं है, वो फ्री है, वो क्या करेंगे, डायरेक्टली कैपिटल अकाउंट में क्रेडिट कर देंगे, पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे उनके ओल्ड रेशियो में। क्लियर? कोई भी डाउट? तो ये है जर्नल एंट्री, किसकी? CLOSURE OF ASSETS, CLOSURE OF LIABILITIES। अब साइमल्टेनियसली दिखाता हूँ उसको लेजर अकाउंट में कैसे दिखाते, क्या बना रहे होते, रियलाइजेशन अकाउंट। तो डेबिट साइड पे आता टू सन्ड्री एसेट्स, ये पूरे पेज का बनाएँगे अभी आप, फुल पेज, ठीक है ना, पूरे पेज का रियलाइजेशन बनाएँगे। अभी तो मैं जितना बता रहा हूँ ना, आगे जाके स्टेप्स ऐड होते रहेंगे तो आप उसी में ही डालते रहेंगे, हर बारी अलग अलग नहीं, एक ही बार बनाएँगे accounts. Full page, page 1 पे बना देना realisation account, page 2 3 lines का बस partners loan account, page 2 6-7 lines capital account 7 lines, और कैश और bank page 2 again 6-7 lines. ठीक है, क्लियर? ये मिनिमम 7 हो, ये 6 भी चलेगा। मेन अभी फॉर्मेट आपको बता रहा हूँ क्योंकि अभी तो हम सिर्फ 2 स्टेप सीखे हैं ना। स्टेप 1 CLOSURE OF ASSETS, तो एंट्री क्या हुई, realisation debited to sundry assets. अब यहाँ पे एक एक करके आ जाएगा, फर्नीचर की वैल्यू क्या है, बिल्डिंग की वैल्यू क्या है, डेटर्स कितने हैं, सारे हो जाएँगे। क्या ट्रांसफर नहीं होगा, कैश और बैंक नहीं होगा, कैश यहाँ पे चला जाएगा टू बैलेंस बीडी। अगर अक्यूमुलेटेड लॉसेज हैं तो वो कैपिटल अकाउंट में डेबिट साइड पे टू पीएनएल अकाउंट, कौन सा PNL account, debit balance, to deferred revenue expenditure. Existing goodwill is not a fictitious asset. Existing goodwill यहाँ पे राइट ऑफ नहीं होती, पूरी रिकॉन्स्टिट्यूशन में होती है, डिसोल्यूशन में it will be treated like any other asset. So be careful. Question है एग्जाम में, is goodwill a fictitious asset और एन इंटैंजिबल एसेट? बता रखा है it is an intangible asset, it is not a fictitious asset. Assets कैसे क्लोज हो रहे हैं, जर्नल एंट्री और ledger presentation clear. Liabilities by sundry liabilities, तो एक एक करके यहाँ पे आ जाएँगे। क्या, creditors, bills payable, bank loan, Spouses loan. Clear? एक बड़ा interesting point, provision for doubtful debts. Provision for doubtful debts का नेचर लायबिलिटी होता है। सर डेटर्स में से माइनस करके दिखा सकते हैं, जैसे डेटर्स है पचास हजार, प्रोविजन है फाइव थाउजेंड, तो फोर्टी फाइव दिखा देंगे डेटर्स, नहीं दिखा सकते। डेटर्स पूरे पचास हजार, डेटर्स एक सेपरेट अकाउंट होता है, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स एक सेपरेट अकाउंट होता है। डेटर्स एसेट्स में जाता है, प्रोविजन लायबिलिटीज में जाता है। लोन अगर है तो by balance BD, capital balances by balance BD. कोई दिक्कत? बैंक ओवरड्राफ्ट जब आएगा तब डील करना सिखा दूँगा, but bank overdraft will also be treated like a negative bank balance, option one. दूसरा, it can be treated as a third party liability. वो केसेस पे डिपेंड करता है कि अगर एग्जाम में एक ही बैलेंस है बैंक का, कैश का नहीं है और बैंक का नेगेटिव है, तो वो बैंक अकाउंट ही माना जाएगा, क्रेडिट साइड पे बैलेंस आ जाएगा। लेकिन अगर दो बैलेंसेस हैं, कैश भी है और बैंक भी है, तो कैश का अकाउंट बनाए, बैंक का जो ओवरड्राफ्ट है उसको एक थर्ड पार्टी लायबिलिटी की तरह ट्रीट करें और पे ऑफ कर दें। क्लियर? मैं कह रहा हूँ बैंक ओवरड्राफ्ट जब आएगा मैं बताऊँगा ना क्या करना है। क्लियर? तो ध्यान रखना है कि बैंक ओवरड्राफ्ट का कुछ आपने सुनना है, जो अभी मैं हवा में नहीं बताना चाहता, क्वेश्चन के साथ कराऊँगा, बट ये बता रहा हूँ कि उसके अलग-अलग केसेस हो सकते हैं कि कब वो एक थर्ड पार्टी लायबिलिटी की तरह ट्रीट करा जा रहा है, कब वो एक नॉर्मल बैंक अकाउंट है, ओवरड्राफ्ट हो गया तो उसका हमारे लिए क्रेडिट बैलेंस हो गया एज पर the business. कोई डाउट? आज के लिए इतना ही।